त्री जैसी सुपर हिट फिल्म देने वाली श्रद्धा इन दिनों अपकमिंग फिल्म साइना नहवाल की बायोपिक में काफी जादा बिजी हैं पिछले दिनों श्रद्धा को डेंगू हो गया था जिसकी वज़ा से इस फिल्म की टीम ब्रेक पर चली गई थी लेकिन अब श्रद्धा पूरी तरीके से ठीक हो गई है और उन्होंने इस फिल्म की शूटिंग फिर से शुरू कर दी है और अब इस फिल्म को लेकर बहुत बड़ी खबर सामने आ रही है आपने अभी तक श्रद्धा को कई अक्टिस के साथ स्क्रीन पर रोमांस करते देखा होगा लेकिन इस बायोपिक में आप पहली बारों ने एक फेमस खिलाडी के साथ रोमांस करते हुए देख पाएंगे जिहां दरसल खबर के मताबिक श्रद्धा कपूर इस फिल्म में मशूर बैडमिंटन प्लेयर और म्यूजीशियन इशान नकवी के साथ रोमांस करती नज़र आएंगे आपको पता दें कि फिछली दिनों श्रद्धा के साथ इशान भी बैडमिंटन की ट्रेनिंग लेते हुए दिखाई दिये थे लेकिन तब ये बात पकी नहीं थी कि इस फिल्म में वो भी किसी किरदार में नज़र आने वाले हैं और इस गाने को कोरियोग्राफ करेंगे विजर गांगुली बात करें फिल्म की तो इस फिल्म को अनमोल गुपते डैरेक कर रहे हैं फिल्म की शूटिंग 22 से शुरू भी हो चुकी है और इसकी बाद फिल्मेकर्स ने इसका फिर्स लोग भी जारी किया था जिसके बाद शुरू धा के फैंस उन्हें स्क्रीन पर बैडमिंटन खेलते देखने के लिए काफी जाधा एक्साइटिड हैं विससे शुर्धा भी इस लोग के लिए काफी महनत कर रही हैं उन्होंने बैडमिंटन की चम कर प्रैक्टिस की है और इसके लिए उन्होंने 40 बैडमिंटन क्लासेज भी लिये हैं। इस दोरान उन्हें कई बार चोटे भी लगी लेकिन श्रद्धा ने बिना रुक के अप्टी प्रैक्टिस जारी रखी। फिलाल तो आप हमें ये बताईए कि आप श्रद्धा और इशान को स्क्रीन पर रुमैंस करते देखने के लिए कितना जादा एक्साइटेड हैं। इंडिया बॉलिवूड वाइरल की रिपोर्ट।